हेलो फ्रेंड्स, मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बथुए की ज़बरदस्त रेसिपी। तो आज हम बनाएंगे बथुए के पराठे। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Faiz Ansari Nisha rasoi. आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है, दिल से स्वागत करती हूँ अपने सभी यूट्यूब फैमिली का। मैं बना रही हूँ बथुए के पराठे और वो भी आलू की फिलिंग के साथ। तो आलू की फिलिंग तो यहाँ पर मैं थोड़ी सी डालूँगी, लेकिन यहाँ पर पूरा जो हम प्रोसेस दे रहे हैं वो बथुए को दे रहे हैं। और सबसे बढ़िया हम यहाँ बना रहे हैं चटपटी चटनी। तो यहाँ पर सबसे पहले ले लिया हमने बथुआ, जिसको मैंने ऑलरेडी इस तरह मैंने डंडियों से अलग कर दिया। तो यहाँ पर सिर्फ मैंने पत्ते रखे हैं और डंडी स्किप कर दी है। और अब हमें इसे अच्छे से धोना है क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा मट्टी होती है। जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा धोएंगे। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से धो लिया है और इसे रख दिया है एक नीचे पानी निकलने के लिए, ताकि सारा पानी इसका नीचे से निकल जाए, सारा पानी एब्जॉर्ब हो जाए। वैसे तो हम इसे ऑलरेडी बॉईल करेंगे, लेकिन फिर भी निकाल दिया है इसका पानी निकलने के लिए साइड रख दिया। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ रख दिया मैंने पानी। तो यहाँ पर मैंने पैन के अंदर पानी डाल दिया है। अब यहाँ पर हमें कोई नमक नहीं डालना, कुछ नहीं डालना, डायरेक्टली अपना बथुआ डाल के छोड़ देंगे इसे चार से पाँच मिनट के लिए। तो चार से पाँच मिनट के लिए हमें इसे बॉईल करना है। और बथुआ बहुत ज़्यादा अच्छे से जल्दी से गल जाता है, यानी कि एकदम सॉफ्ट हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर हमारे को चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारा बथुआ यहाँ पर चार से पाँच मिनट पर अच्छे से कुक हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से पका लेंगे। यहाँ पर ही सिर्फ हमें एक मिनट तक अच्छे से इस तरह ऐसा करना है और यहाँ पर गैस को कर देंगे बंद। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे पानी के अंदर ही पड़ा रहने दीजिए। अगर आपको जल्दबाजी है तो आप इसे फ़ौरन से निकाल लें और इसका पानी सारा निकाल दें बथुए का। अब यहाँ रख लिया मैंने हरी मिर्च, हरा धनिया। अब यहाँ पे पाँच मैंने आलू ले लिए हैं बॉयल हुए हुए। अब यहाँ हमारे कुछ चटपटे मसाले हैं जिससे हमारा बथुआ के जो पराठे हैं बहुत ज़्यादा टेस्टी और ज़बरदस्त बनेंगे। तो मैं आपको चेक करा देती हूँ यहाँ पर हम क्या क्या ले रहे हैं। तो यहाँ सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, मैंने मिर्च ले ली है वन टेबल और हल्दी ले लिया मैंने हाफ टी स्पून कलर के लिए। और यहाँ पर मैंने धनिया ले लिया है, कुटा हुआ धनिया, इसको मैंने हाथ से कूट कूट के डाला है। और चिल्ली फ्लेक्स ले लिया है हाफ टी स्पून। यहाँ मैंने भुना कुटा ज़ीरा ले लिया हाफ टी स्पून। और यहाँ पर मैंने ले ली हींग। और यहाँ पर ले लिया हमारा चाट मसाला हाफ टी स्पून। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखें, फिर भी मैं बता दूँ मैंने यहाँ पे टू टी स्पून ले लिया है नमक, क्योंकि आटे में थोड़ा नमक ज़्यादा सा हो जाता है। अब यहाँ पर डालेंगे ऑयल, तो आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया। फ़ौरन से गैस का फ्लेम कर देंगे बिल्कुल स्लो, हमें यहाँ पे हाई नहीं करना, और स्लो फ्लेम पर डाल देंगे यहाँ पर अपने मसाले। तो यहाँ मैंने ड्राई मसाले डाल लिए हैं। अब ड्राई मसालों को अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो रखना है। फ़ौरन से डाल देंगे इसके अंदर अपने मैश हुए हुए आलू। तो आलू को मैंने मैश कर लिया है, तो अच्छे से मैश कर लिया। और मैश करने के बाद इसी के अंदर हम डालेंगे फिर अपना बथुआ। तो थोड़ा बहुत भी हमारा मोटा नहीं रहना चाहिए, क्योंकि हम ये आलू को ऑलरेडी आटे के अंदर डालेंगे, क्योंकि जितना हमारा बारीक होना चाहिए उतना ही बारीक करना है हमें बथुआ भी और आलू भी। तो यहाँ पर इससे पहले भी मैंने बथुए के पराठों की रेसिपी बनाई थी। तो देखिए यहाँ पर इस तरह करेंगे, बिल्कुल बारीक कर लेना है हमें अपने बथुए को। ये प्रोसेस मेन है, क्योंकि यहाँ पर हमें इसे आटे के अंदर ही गूंदना है।
तो यहाँ पर हमारा जो बथुआ है वो अच्छे से बिल्कुल मैश हो गया है और आलू भी बहुत अच्छे से मैश हो गए हैं। जब हम रोटी बनाएंगे तो बिल्कुल भी इसके अंदर लम्स वगैरह मोटापन कुछ भी नहीं आएगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन का बटन याद से दबा देना ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो यहाँ पर हमारा बथुआ अच्छे से मैश हो गया है और इसे मैंने एक से दो मिनट पका लिया। अब इसके अंदर डालेंगे हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो मैंने हरी मिर्च हरा धनिया को बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लिया था। अब इसी स्टेज पर क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स इसलिए कर लेंगे ताकि जो हमारी हरी मिर्च और हरा धनिया का फ्लेवर है वो अच्छे से इसके अंदर आ जाए। और हमारी हरी मिर्ची, मैंने बहुत ही स्पाइसी हरी मिर्ची ले ली थी तो वो भी मैंने इसके अंदर मिक्स कर दी हैं और ताकि हमारी हरी मिर्ची भी सॉफ्ट हो जाए। अब यहाँ डालेंगे हाफ टी स्पून अजवाइन। अगर आपको इसकी और दूसरी रेसिपी देखनी है तो इससे पहले मैंने बथुए के पराठे किस तरह बनाए थे आप वो भी देख सकते हैं। मैंने इससे पहले बथुए के पराठे की और बथुए की चटनी की रेसिपी अपलोड करी थी, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा बथुआ थोड़ा ठंडा हो चुका है, यानी कि अस्सी परसेंट यानी कि एटी परसेंट ठंडा हो गया है। अब इसको क्या करेंगे, इसको मिला लेंगे, थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। तो आटा मैं आपको बता दूँ, आटा कम से कम मैंने यहाँ पे आधा किलो करीब लिया, यानी कि हाफ़ के जी आटा है। मैं लंच के लिए बना रही हूँ बच्चों के, तो इसीलिए मेरा दोपहर के हिसाब से है। तो यहाँ मैं लंच बना के दे रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए मेरे बथुए के पराठे तैयार हो रहे हैं और आटा हमारा बनकर बिल्कुल तैयार हो गया। इसे रख देते हैं अब साइड में। तो आटा गूंद गया है, हमें इसे कोई रेस्ट के लिए छोड़ना नहीं है, चटनी तैयार कर लेते हैं जब तक। तो इसके लिए स्पेशल चटनी तैयार हो रही है, ज़बरदस्त चटपटी सी और एकदम अलग सी। तो टमाटर की चटनी बना रहे हैं यहाँ पर हम। सबसे पहले चाहिए हमें एक इंच लहसुन का अदरक का टुकड़ा सॉरी, और तीन से चार लहसुन की कलियाँ, दो सूखी मिर्चें और एक सबसे बड़े साइज़ का ले लिया मैंने टमाटर, हरी मिर्च कट कर ली है, हरा धनिया ले लिया है मुट्ठी भर। अब और इन सब चीज़ों को इसके अंदर डाल देते हैं। थोड़ा सा ले लिया है मैंने ज़ीरा और टमाटर अगर आपके पास छोटा है तो आप दो टमाटर ले लीजिए। अब थोड़ा सा इसके अंदर डाल देते हैं नमक, तो मैंने हाफ टी स्पून नमक ले लिया, या तो आप इसे ऐसे पीस लीजिए या फिर थोड़ा सा पानी डाल के इसे ग्राइंड कर लीजिए। अब इसे रख देते हैं साइड में। अब ले लेते हैं आटा। बस हमें रोटियां बनानी है, बस इसकी लोई तोड़नी है और सीधा जैसे हमें रोटियां बनाते हैं नॉर्मली बस इस तरह रोटी बनानी है। और हमारा बथुए के जो पराठे हैं ना बहुत ज़बरदस्त और टेस्टी बनेंगे। ना तो इसमें भरने की टेंशन है कि हम इसके, इसको भरमा पराठे बनाने हैं कि बथुए को क्या करना है इसके, क्योंकि इसके अंदर हमने पांच आलू डाले हैं माशाल्लाह। इसके अंदर आलू की फिलिंग भी बहुत अच्छी आएगी और बथुए की तो हमारी ऑलरेडी आएगी आएगी। क्यों यहाँ पर हमें इसे बेलना है, तो जैसे रो नॉर्मली हम रोटी बनाते हैं बस वैसे ही इसे बनाना है। तो रोटी को अपने साइज़ का अपने हिसाब से बना सकते हैं आप, कितनी बड़ी कितनी छोटी बना रहे हैं।
तो देखिए यहाँ पर मैंने एक पतली सी लोई लेकर एक बड़ी सी रोटी बना ली है और ना ज़्यादा बड़ी है ना ज़्यादा छोटी है। तो नॉर्मली हम अगर हम चाहें तो इस पर घी लगाएंगे तो पराठा बन जाएगा। अगर नॉर्मली अगर हम वैसा खाना चाहते हैं बिना ऑयल का तो रोटी बना के खा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक रोटी डाल दी है। अब जैसे ही ऊपर से ड्राई होगी तभी हम इसके अंदर ऑयल लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ पर अच्छा सा इसमें कलर आ चुका है। अभी हमें लगा रही हूँ। आप कोई भी कुकिंग ऑयल, घी, बटर जो आपको पसंद हो आप वो लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं रिफाइंड ऑयल लगा रही हूँ। तो अच्छे से कवर कर देंगे। मैं ज़्यादा ज़्यादा नहीं लगा रही हूँ, बच्चों को खांसी हो जाती है, ज़्यादा मैं ऑयल लगा देती हूँ तो। तो यहाँ पर बटर भी लगाएंगे तो माशाल्लाह ज़बरदस्त लगेगा बटर से भी। तो हमारे एकदम फूले फूले ज़बरदस्त पराठे बनकर तैयार हो रहे हैं बथुए के, वो भी निशा की रसोई में, वो भी आलू की फिलिंग के साथ। माशाल्लाह बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी लगने वाले हैं ये पराठे। इसकी टेस्टी इतनी ज़बरदस्त चटनी बनाई है, मज़ा ही आ जाएगा। यकीन करें इसे बच्चे बड़े सभी पसंद करते हैं और लंच में तो ये बहुत ही बढ़िया लगता है। तो मेरी रेसिपी अगर आपको ज़रा सी भी पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो देखिए यहाँ बातों बातों में हमारी एक पराठा बनकर तैयार हो चुका है। अगर आप बिना घी के बना सकते हैं तो आप रोटी नामा ही बना सकते हैं। हमारे सारे पराठे बनकर हो गए हैं रेडी, और वो भी टमाटर की स्पेशल चटनी के साथ। और मैंने काट लिया लच्छे वाली प्याज और रख लिया यहाँ हमारा खीरा। तो वीडियो देखिए कितनी ज़बरदस्त बनी है और कितनी यम्मी चटनी है और कितने यम्मी पराठे हैं। तो माशाल्लाह ऐसी वीडियो देखने के लिए निशा को सपोर्ट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।